रजरप्पा महोत्सव की शुभ बेला में आज के इस उद्घाटन कार्यक्रम में सर्वप्रथम मैं अपनी बहनों को अभिनंदन करती हूं, धन्यवाद करती हूं कि आज जिस झारखंडी तरीके से हमारी संस्कृति को हमारे बीच एक स्वागत के माध्यम से रखने का काम किए हैं, उसके लिए तहे दिल से मैं इन लोगों का अभिनंदन करती हूं, धन्यवाद करती हूं। और साथ ही रजरप्पा के ये भैरवी भेड़ा और दामोदर नदी के संगम पर स्थित Maa Chinnamastika मंदिर आस्था की धरोहर है। रजरप्पा का Maa Chinnamastika मंदिर सिद्धिपीठ और शक्तिपीठ के रूप में विख्यात एवं काफी लोकप्रिय है। पश्चिम दिशा से दामोदर तथा दक्षिण दिशा से कलकल करती भैरवी नदी का दामोदर में मिलना मंदिर की खूबसूरती में चार चांद लगा देता है। और साथ ही ये महोत्सव हमें पूर्ण विश्वास है कि आने वाले समय में ये मील का पत्थर साबित होगा। और सबसे ज्यादा खुशी इस बात की है कि हम लोग, सबसे ज्यादा खुशी की बात है कि आज हम लोग इस धरती पे हैं और इस रामगढ़ जिला में हमारा विधायकी है। और साथ ही हमें खुशी है कि रजरप्पा माँ की गोद में हम सभी रामगढ़वासी रहते हैं। और सबसे ज्यादा गौरव की बात यह है कि हमारे झारखंड के मुख्यमंत्री, जो कि हमारे झारखंड के अगुवा हैं, उनका ये पितृभूमि भी रहा है और ये जिला भी उनका रहा है। और साथ ही हमें खुशी है कि इसी आशा और उम्मीद के साथ जो ये आयोजन किया गया है, माननीय मुख्यमंत्री जी से मैं आग्रह करूंगी कि और भी भव्य रूप इस आयोजन को और इस पर्यटक स्थल को दिया जाए माननीय मुख्यमंत्री जी के माध्यम से। और साथ ही जो विकास का कार्य हो वो जनहित को देखते हुए हो। यहाँ पे क्योंकि इस मंदिर, इस धार्मिक स्थल में कई ऐसे लोग हैं, कई ऐसे गरीब लोग हैं जो कि रोजी रोटी कमाने के लिए दूर दूर से यहाँ पर रह रहे हैं। इनके भी हित को देखते हुए इस पर्यटक स्थल को और भी भव्य रूप देने का काम करेंगे। और साथ ही मैं ये आग्रह भी करती हूँ कि आज जिस उम्मीद और जिस आकांक्षाओं के साथ जनता ने आपको इस पद पर बैठाया है, जनता की सारी उम्मीदें, सारे विश्वास वो पूर्ण होंगी और सभी यहाँ के जनता, पूरे झारखंड के लोग सुखी और समृद्धि बनेंगे। यही बातों के साथ और हमारे बीच यहाँ उपस्थित हैं हमारे गार्जियन पूर्व विधायक योगेंद्र महतो जी और साथ ही सभी अतिथियों का अभिनंदन करते हुए मैं जिला प्रशासन, प्रबंधन और आयोजनकर्ता के सभी को मैं आभार व्यक्त करती हूँ, धन्यवाद करती हूँ कि बहुत ही मेहनत करके दिन रात एक करके इस आयोजन को किया है और इस आयोजन को सफल बनाने में अपना दिन रात एक कर बहुत ही समय दिया है। और साथ ही मैं सभी प्रबुद्ध जनता का भी मैं आभार व्यक्त करती हूं कि इस कार्यक्रम को सफल बनाने में अपना बहुत ही कीमती और बहुमूल्य समय आज के इस कार्यक्रम को दे रहे हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इन्हीं चंद वक्तव्य के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत। रजरप्पा माँ आप सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करे, आप सब ऐसे ही खुशी और सुखी रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ माननीय विधायक महोदया का। मित्रों, डाक विभाग की अनूठी कोशिश रही है कि हर विशेष आयोजन हमारी धरोहरों से संबंधित विशेष आवरण समय समय पर तैयार कर जन जन तक पहुंचाया जाए। इसी कड़ी में ऐतिहासिक रजरप्पा मंदिर से संबंधित बेहद आकर्षक विशेष आवरण तैयार किया गया है। मैं निवेदन करती हूँ पोस्ट मास्टर जनरल झारखंड परिमंडल श्रीमती शशि शालिनी कुजूर मैम से कि विशेष आवरण प्रस्तुत करें और सादर निवेदन आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री महोदय और मंचासीन सभी अतिथिगणों से कि इस विशेष आवरण का विमोचन करने की कृपा की जाए, अनावरण करने की कृपा की जाए अपने कर कमलों से। डाक विभाग के द्वारा ये रजरप्पा जो हमारी धरोहर है, हमारी शक्तिपीठ, आस्था का वो धाम है जहां पर हजारों हजारों देवी के श्रद्धालु अपना माथा टेकने आते हैं, वो आस्था का धाम वैश्विक धार्मिक मानचित्र पर आगे बढ़े, इस हेतु ये विशेष आवरण डाक विभाग के द्वारा तैयार किया गया है, जिसका अनावरण हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी और सभी अतिथिगणों के करकमलों के द्वारा आपकी जोरदार तालियों की गुजारिश करती हूँ। बहुत आभार। और मैं तो प्रकृति की गोद में बसा ये हमारा झारखंड का जिला पर्यटन और औद्योगिक विकास की अपार संभावनाओं को समेटे है। यहाँ से संबंधित बातें लोगों तक जाएं, लोग इन्हें समझें, इस हेतु जिला प्रशासन रामगढ़ ने एक कॉफी टेबल बुक तैयार की है। इसके साथ ही साथ रामगढ़ जिला प्रशासन का एक कैलेंडर भी तैयार किया गया है। इस कॉफी टेबल बुक और कैलेंडर का विमोचन माननीय मुख्यमंत्री जी और सभी अतिथिगणों के करकमलों के द्वारा। अतुल्य रामगढ़, अतुल्य, ये डाक विभाग के द्वारा ये स्मृति चिन्ह।
ये और अब ये coffee table book incredible Ramgarh, अतुल्य रामगढ़, जहां की धरती देवी देवताओं के आशीर्वादों की बौछारों से जगमगाती रहती है, जहां पर दामोदर भेड़ा जैसी अल्हड़ नदियां कल कल बहती हैं, जहां पर पहाड़ों के कांधों से गिरते झरनों का मीठा संगीत हमारे दिल के तारों को झंकृत कर जाता है, जहां ढोल और मांदर की थाप पर हमारी संस्कृति मानो सबको जगाने का काम करती है। ये है हमारा रामगढ़ का जिला और इस रामगढ़ जिले की अतुलनीय अद्भुत अद्भुत संस्कृति को समेटे ये कॉफी टेबल बुक अनावरण माननीय मुख्यमंत्री जी एवं हमारे सभी गणमान्य अतिथिगणों के कर कमलों के द्वारा किया जाना हम सबके लिए गौरव का विषय है। एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए। हम इन पन्नों में समेट कर यहाँ की संस्कृति को जन जन तक पहुंचाएं। और अब रामगढ़ जिले के समग्र विकास हेतु तकरीबन 200 करोड़ रुपए की विकास योजनाओं का शुभारंभ, झारखंड का हो समग्र विकास, माननीय मुख्यमंत्री जी का यही प्रयास। और इसी सच्चे प्रयास की कड़ी में रामगढ़ जिले के लिए तकरीबन 200 करोड़ रुपए की योजनाओं का ऑनलाइन शुभारंभ कर रिमोट का बटन दबाकर करने हेतु मैं सादर सादर निवेदन करना चाहती हूं माननीय मुख्यमंत्री महोदय से। ये Shilapatta जिसका अनावरण माननीय मुख्यमंत्री जी सभी गवाह बन रहे हैं, हमारे गणमान्य अतिथिगण इस अनूठी कोशिशों के गवाह बन रहे हैं। हम सब विकास की योजनाएं, माननीय मुख्यमंत्री जी की ये संवेदनशील सोच है कि राज्य का वो अंतिम व्यक्ति जब मुस्कुराएगा, जब उसके घर आंगन में खुशियां होंगी, तब हम विकास की परिभाषा को सही तरीके से व्यक्त कर पाएंगे। जब शहरों की ऊंची ऊंची अट्टालिकाओं से निकलकर गांवों की टेढ़ी मेढ़ी पगडंडियों तक होते हुए घर आंगन तक जब विकास की रोशनी पहुंचेगी, तब हम विकसित झारखंड की परिकल्पना को साकार कर सकेंगे। और इस हेतु रामगढ़ जिले के लिए तकरीबन तकरीबन 200 करोड़ की लागत राशि वाली योजनाओं का शुभ उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री महोदय के कर कमलों के द्वारा किया जाना गौरव का विषय है। बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूं माननीय मुख्यमंत्री जी का और इस अनूठे कार्यक्रम के साक्षी बनने वाले हमारे सभी अतिथिगणों का। और अब हमारे बीच वो शख्सियत जिनकी गायकी को अभी आपने सुना, जिनके लोक गीतों पर आप अब भी झूमते हैं और हम पहले भी झूमा करते थे, ये है पद्मश्री श्री मधु मंसूरी हसमुख जी। सादर निवेदन करना चाहती हूँ माननीय मुख्यमंत्री महोदय से कि अपने कर कमलों से मधु मंसूरी हसमुख जी का सम्मान कर झारखंड की संस्कृति का सम्मान करने की, की कृपा की जाए। ये सम्मान भारत सरकार से उन्हें मिला पद्मश्री के रूप में। मधु मंसूरी हसमुख जी जब चार वर्ष के हुआ करते थे, घर में शायद खाना भी मां मुश्किल मिल पाता था, दो वक्त का भोजन भी मां मुश्किल मिला करता था, लेकिन इनकी आत्मा और इनका जीवन तो संगीत के तारों में बसा हुआ था। ये गाते थे, गुनगुनाते थे जब कभी मौका मिलता था। गांव की टेढ़ी मेढ़ी पगडंडियों, खेत खलिहानों में गाती गुनगुनाती हुई सी आवाज आज वैश्विक सांस्कृतिक मंचों पर मंचों पर गूंजती है। हम गौरव का अनुभव कर रहे हैं। इस मंच से आपका सम्मान करते हुए आभार व्यक्त करती हूँ माननीय मुख्यमंत्री महोदय का इस हौसला अफजाई के लिए और इस विभूति के सम्मान के लिए। देवियों और सज्जनों, झारखंड का आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षणिक स्तर पर समग्र विकास हो, हम आगे जरूर बढ़ें, लेकिन अपनी शानदार संस्कृतियों को लेकर चलें। हम जिंदा रहें अपने विश्वास के साथ, अपनी आस के साथ और अपने प्रयासों के साथ। ऐसे ही प्रयासों के साथ ऊर्जावान शख्सियत, ऊर्जावान नेतृत्व आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री जी हमारे बीच सादर सादर निवेदन करना चाहती हूं आपके उद्बोधन हेतु, आपके आशीर्वचनों हेतु। माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय श्री हेमंत सोरेन जी।